नमस्कार साथियों, अध्या साथ में आप सभी का स्वागत आए आज अध्या साथ में टाइपिंग गती बढ़ाने के टिप्स का अध्यन करेंगे टाइपिंग गती बढ़ाने के नियमों के उपर चर्चा करेंगे जहां तक मैं समझता हूँ यह साथ नियम है जिनका आपको ज्ञान पूरण अमल करना चाहिए सबसे पहला है आपके बैठने का पॉस्टर दूसरा है कीबोर्ड पर उगलियों की स्थिति तीसरा बिगनर्स के लिए कुझियों का संचालन चौथा कीबोर्ड को देकर टाइप ने करें पाचवा बैक स्पीस पर्योग नहीं करना है छटा एंटर और मौस का प्रयोग नहीं करना है सातवा बार बार अभ्यास करना है और टाइमर से गती चेट करनी है इस तरह से यदि आप इन साथ नियमों का सहिड किन से या सालघनी पूरण अमल करता है तो मैं समझता हूँ कि आप एक मेने के अंदर अपनी गति तीसद या इससे अधिक बना सकते हैं सबसे पहले बैठने का पॉश्चर बैठने के पॉश्चर के बारे में आपको मैं बता दूँ कि आप जब कंप्यूटर पर टाइप करने के लिए बैठते हैं तब आपकी कमर बिलकुल सीधी होनी चाहिए यानि आपको आरंद एक स्थिति में नहीं बैठना है नहीं आपको ज्यादा आगे जुकना है नहीं पीछे ज्यादा जुकना है यानि आपकी कमर बिलकुल सीधी होनी चाहिए यानि आपकी कमर सीधी होती है तो आप अधिक देर तक बैठ का टाइप अभ्यास कर सकते हैं दूसरा है कीबूर्ट पर उंग्यों की स्किति जैसा कि आपको पता है आपके कीबूर्ट के उपर 47 पुझिया होती है चाह आप अंग्रेजी में टाइप करें या हिंदी में टाइप करें बाइस कुझिया आपने लेफ्ट हंड से करनी है और पचीस कुझिया आपने राइट हंड से करनी है लेफ्ट हंड आपका इसदेव के उपर रहेगा राइट हंड आपका पॉलंड एलजे के उपर रहेगा जब आप type करते हैं तो आपकी हतेली टेबल से थोड़ी उपर होने चाहिए इसके अलावा की कोनियों का प्रशी शैज़ंते होना चाहिए तीसरा मैं आग्णी के लिए बता दूँ सबसे पहला काम में आपको एक एक कुंजी का बारबर अभ्यास करना है, ये बारबर अभ्यास इसलिए कराया जाता है ताकि आपको याद हो सके किस कुंजी पर वर्ण माला का कौन सा अक्षर है, जब आप बारबर अभ्यास करेंगे तो आपको याद हो जाता है किस कुंजी प तrestaur कि जब आपको अगले अध्याम नहीं जाना हैं और दबाब शल्चों का बारबबर अभ्यास करता है निसाजका इसमें happiness आपको कुझ्यों की दशा और दिशा याद हो जाती है, उसके बाद आपने कीबूर की तरफ बिलकुल नहीं देखना है, आपकी निगाएं सिरफ आपके टेक्स्ट के उपर होनी चाहिए, यदि आप कीबूर की तरफ देखेंगे, तो आपके टेक्स्ट में से लाइन चूट स सकते हैं, कहीं ना कहीं कहीं अशुधियां से आप टाइप करना शुरू कर देंगे, चौता इसमें आ जाता है, बैक्स्पीस प्रयूब नहीं करना है, यदि आप टाइप करते हैं, तो आपको लगता है आपके पैराग्राफ में या कोई ऐसा कठिन शब्द है, तो सबसे प तीटी में पैराग्राफ टाइप करते वक्त कोई गल्ती हो जाती है, तो बैक्स्पीस का परियोग करके गल्ती को ना सुधार रहे, यानी जैसे आप टाइप करते हैं उससे आगे बढ़ते हैं या आप बार बार परियोग करते हैं, सबसे पहले काम होगा कि आपकी गति नह नहीं करना है इसमें आजाता है कि किसी तितिमे आपको टाइब करते वक स्वाइब करेंगा करका चेंज करते हुए गढ's अब आप साथवान और में जैसा कि मैंने अभी पहले बताइए सबसे पहला काम है आपने एक-एक कुण्जी को याद करना है दूसरा करना है शब्दों का अभ्यास करना है ताकि आपको कुण्जी की दशाख और दिशाख की दूरी का ग्यात हो सके और जब आपको शब्द टाइप करते हैं और कोई कठिन शब्द आ जाता है, तो उस कठिन शब्द को बार बार टाइप करना है, ताकि आपकी गल्तियां ना आ सके, और इसके बाद आपने पैराग्राफ स्टार्ट करना है, आप किसी भी प्रस्क्षण केंदर पर जाता है, जहां आपको एक गंटा, दो गंटा या इस वाल कलोग का प्रियू कर सकते हैं, वाल कलोग मुबाईल या टाइमर को देखकर, आपने दस मिनट पैराग्राफ को टाइप करना है, तो आपको पता चल सके, कि आप किस तनी गती से टाइप करना है, यह आप अपना टेस्ट, आप सब्ता में दो बार, या हर दूसरे दिन, या हर तीसरे दिन अपना ले सकते हैं, तो आपने गती बढ़ाने के लिए अपना टेस्ट सम लेना है, इस तरह से आपने बार-बार अभ्यास करना है, मित्रो यह प्रेक्टिकल चीज है, जितना आप बार-बार अभ्यास करेंगे, तब ही आप अपनी गती कर सकते हैं, अभ गती बढ़ती जाएगे तो आप एक महीने में देखेंगे कि आपकी गती तीशब या इसे अधिक्की हो गई है। है।